Median यानी क्या? Middle. It is the middle value of the data which is arranged in ascending या डिसेंडिंग ऑर्डर। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हमारे पास डेटा आ जाता है, उसको हम असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं। फिर जो हम मिडल वैल्यू खोजते हैं उसको हम कहते हैं Median, ताकि वो सेग्रीगेट कर दे कि छोटे वाले यहाँ पर, बड़े वाले यहाँ पर, या वाइसा वर्सा, क्योंकि आपने कैसे अरेंज किया असेंडिंग या डिसेंडिंग उस पर डिपेंड करता है कि पहले छोटा था या पहले बड़ा था। ओके, तो ये एक मिडल वैल्यू फाइंड करने का प्रोसेस है। तो चलिए अब इसको सीखते हैं कि Median कैसे निकालते हैं। और Median का ऐसे कोई स्पेसिफिक सिंबल नहीं है, जैसे आपने मीन में एक्स बार या म्यू देखा, तो Median के लिए ऐसा कोई स्पेसिफिक सिंबल नहीं है, ठीक है। तो एग्जाम्पल वन हमारे पास Ungrouped Data के अंदर मेरे पास है one three three six seven eight nine. अब ये जो एग्जाम्पल है वो ध्यान से देखना, इसमें हमको क्या निकालना है, हमको निकालना है Median. तो मैंने सबसे पहले क्या कहा, डेटा को अरेंज करो कैसे, असेंडिंग या डिसेंडिंग फॉर्म में, ठीक है, असेंडिंग या डिसेंडिंग फॉर्म में। तो वैसे तो छोटे से बड़ा तो ये तो है ही असेंडिंग या डिसेंडिंग में, ठीक है। तो फिलहाल हम कहेंगे हमारा डेटा जो है वो असेंडिंग में ही है, छोटे से बड़ा, ठीक है। फिर उसके बाद आपको चेक करना है एन, एन यानी कितना डेटा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सेवन, ठीक है। तो सेवन डेटा है, तो यहाँ से पता चल जाता है ऑड है या इवन। यहाँ पर मैटर करता है, है ना, इसमें बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है कि हमारे पास ऑड या इवन डेटा है। अच्छा, वैल्यू ऑफ डेटा नहीं, काउंट, ऑड या इवन काउंट है यानी एन, क्योंकि ऑड है तो फॉर्मूला अलग, इवन है तो फॉर्मूला अलग। देखो हमारा ऑड है तो फॉर्मूला जो होगा वो होगा कि Median निकालने के लिए आपको कहना है simply median is n plus one by twoth term. क्या है, एन की value seven, so seven plus one divide by twoth term, ठीक है, यानी एट बाई टू यानी फोर्थ टर्म। सो इसमें फोर्थ टर्म खोजिए, वन टू थ्री फोर्थ, तो आपका Median का आंसर क्या हो गया, सिक्स, ठीक है। So seven plus one by twoth term यानी फोर्थ टर्म, फोर्थ टर्म हमारे सीक्वेंस में सिक्स था, इसलिए Median हो गया हमारा सिक्स। अब सर जी अगर इवन आ गया तो क्या करें, वही तो है हमारा एग्जाम्पल टू, टेंशन क्यों लेते हो। तो देखो मेरे पास है one three two five four six eight nine, ये डेटा है और आपको खोजना है Median. अब ध्यान से देखना, सबसे पहला स्टेप अगेन वही है कि आप असेंडिंग या डिसेंडिंग में अरेंज करते हो, तो मैं तो असेंडिंग में करूंगा क्योंकि है नहीं, तो पहले कर लेते हैं असेंडिंग में। So one two three four five six eight nine, छोटे से बड़ा असेंडिंग में अरेंज कर दिया। चाहो तो डिसेंडिंग से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पर ये सीरीज बनाना जरूरी है। फिर सेकंड पॉइंट है कि एन क्या है, one two three four five six seven eight, जैसे कहा था इवन, तो यहाँ पर आ गया एट।
ये क्या है, ई वन। तो फॉर्मूला यहाँ पर ये होगा कि Median निकालना है तो वो है n by two plus n by two plus one term, दोनों को ऐड करो और फिर उसका एवरेज निकालो, सो डिवाइड बाई टू करो। अब यहाँ पर क्या होगा, एट बाई टू यानी fourth term plus fourth plus one यानी फिफ्थ टर्म, ठीक है, कॉन्जिक्यूटिव टर्म ही लेना है, तो फोर्थ प्लस फिफ्थ दोनों को ऐड करके डिवाइड बाई टू आपको करना है। सो फोर्थ टर्म कौन सा है, फिफ्थ टर्म कौन सा है, जरा देख लेते हैं, यही दो है। फोर हमारा फोर्थ टर्म है यहाँ पर, फाइव हमारा फिफ्थ टर्म है। सो दोनों को ऐड करके डिवाइड बाई टू कर लो। So four plus five divide by two, nine by two जो होगा आ गया फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। सो फोर पॉइंट फाइव आपका Median वैल्यू हो गया। अच्छा, ये Median है ना, फिजिकली भी बहुत ही प्यारा है कि Median क्या होता है, फोर पॉइंट फाइव यानी यहाँ पर होगा फोर पॉइंट फाइव, इसने इक्वली डिवाइड किया कि पीछे चार आगे चार, पीछे छोटे वाले आगे बड़े वाले, देख पा रहे हो। और सिर्फ यहाँ पर नहीं है, Median की खासियत ही ये है कि ये इक्वली डिवाइड कर देता है। जैसे यहाँ पर क्या आ गया था सिक्स, तो सिक्स क्या है मिडल वैल्यू के इसके आगे तीन पीछे तीन, इक्वल रहता है, इसके आगे और पीछे इक्वल काउंट, और आगे बड़े वाले पीछे छोटे वाले अगर असेंडिंग में आपने अरेंज किया। इजी। तो ये हमारा एग्जाम्पल वन और एग्जाम्पल टू किसके लिए हो गया, Ungrouped Data के लिए। अब बात करते हैं डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी के लिए। Group data, discrete frequency table हमारे पास है, आपसे पूछा जा रहा है can you find the Median, कैसे करेंगे। अब है ना यहाँ पर फॉर्मूला थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि आप खुद सोचो ना कि Median क्या कहता है, मिडल वैल्यू आगे और पीछे इक्वल काउंट। इसमें देखो काउंट क्या होता है, बेसिकली फ्रीक्वेंसी फोर टू one three five सभी को ऐड करो, कितना आया पंद्रह, तो पंद्रह डेटा था। अगर रॉ डेटा में लिखे ना तो रॉ डेटा में ऐसा ही दिखाई देता है इसको, that value five जो है वो चार बार आया था, सो फाइव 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 ऐसे रॉ डेटा हो गया। वैल्यू नाइन जो है वो दो बार आया था, सो नाइन नाइन, फिर थ्री, फिर फिफ्टीन फिफ्टीन फिफ्टीन, फिर है eleven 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 eleven, ठीक है। तो ये आपका रॉ डेटा का स्टाइल हो गया। आप देख सकते हो डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी ग्रुप डेटा को चाहो तो अनग्रुप्ड स्टाइल में भी लिख करके उसको सॉल्व कर सकते हो, पर सवाल हमारा क्या है, सवाल तो इस प्रकार से कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि कलकूट करके चालीस दे दे तो, तो फिर तो अनग्रुप में नहीं जा सकते ना, है ना। तो फिर तो आपको कहीं ना कहीं इसका भी स्टाइल पता होना चाहिए। बट कहना मेरे को यही था कि अनग्रुप्ड और ग्रुप्ड डिस्क्रीट कोई अलग चीज़ नहीं है, अनग्रुप्ड और डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी में एक रिलेशन है जो आपको पता होना चाहिए। नेवरदिलेस अब इसको सॉल्व कैसे करना है उस पर फोकस करते हैं। सबसे पहले इसको कॉपी कर लेंगे, अगले स्लाइड पर भेजेंगे।
इवन ऑड का कंसेप्ट तो वही है, याद रखना। जैसे मैंने कहा कि इसमें और इसमें क्या है, कोरिलेशन है, तो फॉर्मूला में भी कोरिलेशन है कि ऑड में आप ये फॉर्मूला यूज़ करते थे और इवन में आप ये फॉर्मूला यूज़ करते थे, तो सेम फॉर्मूला यहाँ पर भी यूज़ होगा। पर सवाल ये है कि वो टर्म कैसे निकाले, वो n by two term, n by two plus one term, वो, वो टर्म कैसे निकाले, क्योंकि यहाँ पर फ्रीक्वेंसी का लोचा आ गया। हाँ, तो उस पर अब चर्चा कर लेते हैं कि वो कैसे निकाले। तो सबसे पहले तो हम कहेंगे सोल्यूशन के अंदर कि यहाँ पर समेशन एफ जब हमने किया, सभी को ऐड किया, आया 15। इससे पता चल गया कि कहानी ऑड की है, और जब कहानी ऑड की है तो Median की वैल्यू क्या होगी, एन प्लस, यहाँ पर n plus one divide by two term, ये, ये हमारा Median हो जाएगा। अब ध्यान रखना, यहाँ पर मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ। मुझे पता है जिन स्टूडेंट्स को Median का कॉन्सेप्ट आता है ना, वो तो फॉर्मूला में लग चुके हैं कि सी एफ निकालना है, फिर ये सब step to get the answer. ओ भाई साहब, आपका आंसर रॉन्ग है। पता है क्यों? क्योंकि आपने एक स्टेप किया ही नहीं। जबकि मैं हर एक क्वेश्चन में आपको स्टेप बाय स्टेप आंसर बता रहा था कि असेंडिंग में डेटा लिखो फिर Median का फॉर्मूला, कि असेंडिंग में डेटा लिखो फिर Median का फॉर्मूला। क्या आपने असेंडिंग में डेटा लिखा है? नहीं ना, तो पहला वही स्टेप होता है, यही तो इंपॉर्टेंट नोट है, असेंडिंग में लिखो। फाइव नाइन के बाद डिप हो गया तो असेंडिंग तो था नहीं, तो सबसे पहले तीन आएगा, फिर पाँच आएगा, फिर नौ आएगा, फिर ग्यारह आएगा, फिर पंद्रह आएगा, और उस हिसाब से फ्रीक्वेंसी भी रहेगी। जब वैल्यू तीन थी तो फ्रीक्वेंसी एक था, फिर चार, फिर दो, फिर पाँच, फिर तीन। मज़ा आया, ये ट्रैप था। तो ये असेंडिंग होने के बाद फिर आप आगे बढ़ सकते हो। अब जो कॉन्सेप्ट है उस पर फोकस करना। कॉन्सेप्ट ये है कि अब आपको एक और कॉलम बनाना है जिसमें होगा सी एफ। सी एफ का मतलब है क्यूम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी। जैसा नाम है वैसे ही काम है, क्यूम्युलेटिव, एक्यूमुलेट करना है फ्रीक्वेंसी और आगे बढ़ना है। तो ये कॉलम कैसे फिल करना है, जिग जैग स्टाइल में, जिग जैग जिग जैग स्टाइल में। बता दो कैसे, कि पहले तो स्ट्रेट वैल्यू वन आपने लिखा, फिर one plus four equal to five यहाँ पर लिखा, फिर five plus two equal to seven जो यहाँ पर लिखा। समझ में आ रहा है जिग जैग स्टाइल? चलो इसको फॉलो करो। सो वन यहाँ पर, वन प्लस फोर फाइव यहाँ पर, फाइव प्लस टू सेवन यहाँ पर, सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व यहाँ पर, ट्वेल्व प्लस थ्री फिफ्टीन यहाँ पर, ठीक है। और जो लास्ट वैल्यू आपका आया है वो मैच करना चाहिए समेशन एफ से। <clears throat> अगर कर रहा है तो सी एफ आपने सही से लिखा है, नहीं कर रहा है तो आपने गलत किया है, ठीक है। तो यहाँ पर मैच कर रहा है तो हमने तो सही से लिखा है। अब ये हो गया। अब आपको जाना है यहाँ पर फॉर्मूला में कि एन प्लस वन, एन क्या हमारा बेसिकली एन हमारा है समेशन एफ, ठीक है। सो यहाँ पर 15 प्लस वन बाई टू यानी सिक्सटीन बाई टू यानी एथ टर्म।
एथ टर्म। अब एथ टर्म मिलेगा कहाँ पर? ये क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बनाने का कारण ही ये है कि इसकी मदद से आप वो टर्म खोज सको। तो यहाँ पर ये कहता है फर्स्ट टर्म, यहाँ पर कहता है up till fifth term, up till seventh term, है ना। ये आइडिया देता है क्योंकि ये एक्यूमुलेट करके चल रहा है ना कि कितने प्लेयर खत्म हो गए। यहाँ पर एक प्लेयर खत्म हो गया, यहाँ पर कलेक्टिवली पाँच प्लेयर की कहानी हो गई, यहाँ पर कलेक्टिव सात प्लेयर की कहानी हो गई। एथ प्लेयर आपका इसमें है, ठीक है, एथ प्लेयर इसमें है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो that x की वैल्यू आपको खोजनी है, वही Median होता है। Median कभी एफ नहीं होता है, Median हमेशा एक्स होता है। तो Median आपका ये रहा 11, समझ में आया। सो एथ टर्म आपका 11 था, तो आपका Median हो गया 11। याद रखना ये सी एफ क्या कहता है, कितने प्लेयर खत्म हो गए। फर्स्ट प्लेयर खत्म हो गया, पाँच प्लेयर तक खत्म हो गए, सात प्लेयर खत्म हो गए, बारह प्लेयर खत्म हो गए, पंद्रह प्लेयर की कहानी खत्म हो गई, इसलिए पूरी की पूरी डेटा खत्म हो गई। तो ये एक्यूमुलेट करके चलता है, तो कितनी कहानी खत्म हो गई ये बताना चाहता है। ईजी था। तो डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी के लिए एक सी एफ लगा दो तो कहानी बन जाती है। अब ये तो सर जी ऑड की कहानी थी, अगर इवन आ गया तो क्या करे। तो ये है अब आपका एग्जाम्पल टू। तो मैं पहले लिख देता हूँ, ये हमारा एग्जाम्पल वन है जिसमें हमने देखा ऑड की कहानी जब समेशन एफ ऑड था। अब आपका सवाल होगा कि अगर इवन आ जाए तो सर जी हम क्या करें। तो ये है एग्जाम्पल टू जब हमारा एफ समेशन करने पर इवन आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और फिर अगले स्लाइड में पेस्ट कर लेता हूँ और फिर मैं आपको बताऊंगा सोल्यूशन, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान से देखना, मज़े वाली बात यह है दैट मैंने डेटा आपको असेंडिंग फॉर्म में ही दे दिया। देखो छोटा बड़ा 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 सबसे बड़ा, तो असेंडिंग फॉर्म में है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब सीधा जा सकते हैं फॉर्मूला पर। फॉर्मूला क्या है, अगर आपको Median चाहिए तो वो डिपेंड होगा एन कैसा है। तो यहाँ पर समेशन एफ करके देख ले, समेशन एफ करके देखो कितना आ रहा है। समेशन एफ हमारा एन ही होता है, यहाँ पर सर जी 28 आ रहा है जो है ई वन। जब ई वन आ जाए तो Median का फॉर्मूला क्या है, n by two term plus n by two plus one term divide by two, average करना पड़ेगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और एवरेज करते हैं। यहाँ से पता चल रहा है ना कि 28 बाई टू कितना होगा, फोर्टीन्थ टर्म, फोर्टीन्थ टर्म और फिर उसके नेक्स्ट वाला होता है पंद्रह, fifteenth term divide by two, ठीक है। सो फोर्टीन्थ और फिफ्टीन टर्म पर एक्स की वैल्यू क्या है, अब मुझे ये खोजना है और वो मदद करेगा मुझे सी एफ। और सी एफ तो आपको पता ही है, क्रिस क्रॉस टेक्निक, फोर यहाँ पर, फोर प्लस थ्री सेवन यहाँ पर, और ऐसे जिगजैग टेक्निक फॉलो करोगे तो फिर आएगा फोर्टीन, फिर आएगा सिक्सटीन, फिर आएगा ट्वेंटी फाइव, लास्ट में आना चाहिए ट्वेंटी एट। इसका मतलब ही आपने सही से सी एफ को फिल किया है।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं, फोर्टीन्थ टर्म कहाँ पर होगा, ध्यान से देखना। चार प्लेयर की कहानी उड़ गई, सात प्लेयर की कहानी उड़ गई, फोर्टीन्थ प्लेयर यही पर है, फोर्टीन प्लेयर यही पर है, तो उसका वैल्यू सेवनटीन हो गया, उसका वैल्यू सेवनटीन हो गया। सो फोर्टीन्थ टर्म का वैल्यू सेवनटीन है और जो फिफ्टींथ प्लेयर है वो आगे आएगा। सो फिफ्टीन प्लेयर इस वाले रेंज में, इस वाले डोमेन में आएगा, तो एक्स की वैल्यू ट्वेंटी है और ट्वेंटी हमारा फिफ्टींथ टर्म है। सो सेवनटीन प्लस ट्वेंटी बाई टू, ये आपका आंसर आ गया एटीन पॉइंट फाइव Median की वैल्यू। तो आप देख सकते हो, अगेन सी एफ की कहानी बताता हूँ, चार प्लेयर खत्म हो गए, सात प्लेयर खत्म हो गए, फोर्टीन प्लेयर खत्म हो गए, तो फोर्टीन्थ वाला जो टर्म है वो इसी में था, तो एक्स की वैल्यू सेवनटीन थी। फिफ्टीन वाला प्लेयर इसके आगे होगा, ऑब्वियसली बात है, और सिक्सटीन तक यहाँ पर था, वो कहना चाहते हैं जिनकी वैल्यू है ट्वेंटी। सेवनटीन्थ प्लेयर आगे होगा, ठीक है, अप टिल ट्वेंटी फाइव। सो twenty five तक है ना, यानी सेवनटीन और ट्वेंटी फाइव, यानी seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, ये सबकी वैल्यू एक्स क्या होगा ट्वेंटी एट। फिर ट्वेंटी सिक्स वाले प्लेयर की एक्स की वैल्यू क्या होगी थर्टी, ट्वेंटी सेवन की भी थर्टी, ट्वेंटी एट की भी थर्टी। जस्ट मैं आपको रीडिंग कैसे करना है सी एफ का टेबल वो समझा रहा हूँ, ताकि एग्जाम में आपको कोई तकलीफ ना हो। चल, तो इस प्रकार से अगर इवन आ गया तो हम सॉल्व करेंगे, और आ गया तो इस प्रकार से सॉल्व करेंगे। याद रखना असेंडिंग डिसेंडिंग का लोचा मत कर लेना। ये है डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी ग्रुप्ड की कहानी। अब बात आती है इसका बाहुबली कॉन्टिन्यूस फ्रीक्वेंसी। अच्छा, बाहुबली तो ये है क्योंकि इसमें इंटरवल आता है तो यार फॉर्मूला चेंज हो जाते हैं, बाकी चीज़ें, पर इसमें खासियत क्या पता, वो खासियत मैं ज़रूर बताना चाहता हूँ कि ये टाइप थ्री में same formula in steps to find median when N is odd और इवन। एन ऑड हो या एन इवन हो कोई तकलीफ नहीं है। टाइप थ्री में कौन सा है वो type, continuous frequency group data median find करने के लिए, है ना। तो ये अब कैसे करना है इसकी एक अलग कहानी है, तो एक एक करके मैं एक्सप्लेन करूंगा। तो पहले मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर कॉन्टिन्यूस फ्रीक्वेंसी के अंदर अगर आपको Median फाइंड करना है तो इसका फॉर्मूला है L plus N by two minus C F divide by F into H. तो इन टोटल आप एक दो तीन चार पाँच, पाँच टर्म देख पा रहे होंगे और पांच चीज़ें आपको फाइंड करनी है। देखो यहाँ पर मैं आपको बोर नहीं करना चाहता हर एक टर्म का मतलब बता करके, क्वेश्चन सॉल्व करते करते इसको समझ लेते हैं, ठीक है। तो फॉर्मूला से तो पता चल गया पांच चीज़ें निकालनी है, और इस क्वेश्चन को आप कॉपी कीजिए नेक्स्ट स्लाइड में और सी एफ ज़रूर बनाइए क्योंकि Median निकालने के लिए सी एफ इंपॉर्टेंट है, फिर वो ग्रुप डेटा में डिस्क्रीट हो या कॉन्टिन्यूस हो। हाँ, सी एफ कहाँ पर ज़रूरी नहीं है, जब Median के अंदर आपके पास Ungrouped है, तो ईजी है ना, Ungrouped वाला तो बहुत ईजी है। जब ग्रुप आ जाए तब सी एफ कंपलसरी है। तो सी एफ जिगजैग टेक्निक से मैंने निकाल लिया और समेशन एफ आपके पास आ गया। नोट कीजिएगा एक टर्म हमको मिल गया है, कौन सा term, capital N that is equal to summation F that is equal to twenty two. तो एन हमारा क्या है, एन बेसिकली यहाँ पर है समेशन एफ, ठीक है। अब ये L F C F H, ये सी एफ तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है बट इन जनरल नहीं है, ये एक स्पेसिफिक है, ठीक है। तो देख ले, देखो एच भी इजी है। एच क्या है, ये जो इंटरवल का विड्थ है वो जो कॉमन दिखाई दे रहा है आपको थ्रू आउट, वही है एच। क्या है, दस, ट्वेंटी माइनस टेन दस, थर्टी माइनस ट्वेंटी दस, फोर्टी माइनस थर्टी दस, तो दस है। तो एच क्या हमारा, एच है हमारा क्लास इंटरवल, जो कि कितना आया है यहाँ पर, दस आया है। तो मैं लिख देता हूँ, अच्छा इधर नहीं लिखता हूँ, आगे लिख देता हूँ। क्या हमको और मिल चुका है, एच की वैल्यू मिल चुकी है जो कि है दस। अच्छा अब हमको और क्या निकालना है, एन आ गया, एच आ गया, एल एफ सी एफ, ये सब निकलेगा by doing the class median class interval technique. अब ये Median क्लास इंटरवल कैसे निकाले, ये क्लास सिलेक्ट करने के लिए, class select, median class interval select करने के लिए फॉर्मूला है एन बाई टू करो, और यहाँ पर अगर हमने एन बाई टू किया तो ट्वेंटी टू बाई टू क्या आया, इलेवन। इलेवेंथ टर्म को खोजो, इलेवन टर्म जहाँ पर मौजूद है वही हमारा Median क्लास इंटरवल है। सो थर्ड टर्म खत्म हो गया, एट्थ टर्म खत्म हो गया, ट्वेल्थ टर्म यहाँ पर खत्म होता है, यानी इलेवन इसी में मौजूद है, है ना। सो इसमें कौन कौन है, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, ये इंटरप्रेट करना अभी सिखाया था। तो इलेवन इसमें मौजूद है, जब इलेवन इसमें मौजूद है तो ये जो हमारी क्लास हो गई, ये हमारी Median क्लास या Median इंटरवल क्लास आप कह लो, ये हमारी क्लास हो गई। अब इसी से पूरा खेला स्टार्ट होगा। ये जो आपको टर्म्स निकालने हैं ना, एल, एल क्या होता है, एल आपका होता है lower limit of median class, median class कह लो, Median इंटरवल क्लास कह लो, ठीक है। तो एल हमारा लोअर लिमिट हो जाता है। तो अगर यहाँ पर देखें तो ये हमारा क्लास है, ठीक है, ट्वेंटी लोअर है, थर्टी अपर है, तो एल हमारा ये हो गया ट्वेंटी, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है एल आ गया, एन बाई टू आ गया, एच पता चल गया, एफ एंड सी एफ की कहानी बची है। सो सी एफ क्या है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो इसके ऊपर वाला है, ठीक है, ये क्लास के ऊपर वाला। तो याद रखना जो सी एफ है that is actually upper cumulative frequency of median class, ठीक है। सो Median क्लास के ऊपर कौन बैठा है, एट, तो ये हमारा अपर सी एफ हो गया। और इधर हम लिखेंगे ये सी एफ का इस्तेमाल हम फॉर्मूला में यूज़ करेंगे। फिर एक बचा है एफ, एफ तो हमारा वो Median क्लास वाला ही है, ठीक है, एफ।
और इस प्रकार से सारे के पाँच टर्म आपने निकाल दिए, H N L F C F. वापस से रिपीट करता हूँ कैसे क्या करना है। Median का formula in the continuous frequency लंबा है, L plus N by two minus C F upon F into H. जो देख करके मिल जाते हो क्या है, सी एफ का तो आपको बनाना ही है, ठीक है। सी एफ का कॉलम बनाने के बाद यहाँ पर समेशन एफ या फिर इधर से ही ये जो लास्ट है उससे एन मिल जाता है, और एच तो डेटा को देख करके मिलता है, तो दो कहानी तो ऐसी मिल जाती है, तीन कहानी बचती है। जो तीन कहानी कैसे मिलेगी, जब Median क्लास खोजते हो। Median क्लास खोजने के लिए एन बाई टू करना पड़ेगा, और वो जो टर्म है वो चेक करो किधर है, वो सी एफ की मदद से चेक हो जाता है, फिर उसको हाईलाइट करो, ये Median क्लास, और वो तीन टर्म यहाँ से मिलेंगे, लोअर लिमिट, एफ एंड इसके ऊपर का सी एफ, ये तीन टर्म मिल गए। मिलने के बाद तो बस अब यहाँ पर सब्सटीट्यूट करना है to get the answer. Therefore median is equal to, formula मैं एक बार कॉपी कर लूँ यहाँ पर, फिर मैं सब्सटीट्यूट कर देता हूँ, ठीक है। तो आपके लिए भी क्या होगा, ईजी होगा, नहीं तो कुछ स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाएंगे। चल, तो यहाँ पर आप देख सकते हो लोअर लिमिट हमारी ट्वेंटी थी, एन बाई टू हमारा कितना आ गया, ट्वेंटी टू बाई टू ग्यारह आ गया। फिर माइनस हमारे पास सी एफ, सी एफ कितना था, एट था, फिर हमारे पास है एफ जो कि चार, और विड्थ हमारा था दस। कैलकुलेट कर लोगे तो twenty seven point five ये आपका Median आ जाएगा। और मैंने कहा था क्या कि टाइप थ्री के अंदर जो कॉन्टीन्यूस फ्रीक्वेंसी है इसमें एन ऑड हो एन इवन हो, कोई गड़बड़ वाली बात नहीं, टेक्निक यही है, फॉर्मूला यही है, स्टाइल यही है, ठीक है।